बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dado K KITCHEN SAY, Dado की तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ जो Lahori katlama, जो बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। चलें हम इसको बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक किलो आटा ले लिया है, आम रोटियां पकाने वाला गंदम का आटा, और उसमें एक चम्मच नमक डाल दिया और आधा कप उसमें ऑयल डाल के इसको अच्छी तरह से हम मल लेते हैं। इसमें फिर मैं थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके इसको मैं गूंद लूँगी, जिस तरह से रोटियां पकाने वाला आटा होता है, ठीक है। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद आए, मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। अच्छा जी, हम आटे को हम गूंद लेते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, बिल्कुल ऐसे गूंदना है जैसे रोटियों का आटा होता है, ठीक है। इसको गूंद के इसके ऊपर एक टेबल स्पून मैंने ऑयल लगा दिया है और इसको पंद्रह मिनट के लिए मैं ढक के रख देती हूँ। अब इसके ऊपर लगाने के लिए मैं एक घोल तैयार करूँगी। मैंने दो प्याली लिया है बेसन और उसमें तकरीबन डेढ़ चम्मच जो है टीस्पून वो मैंने नमक का डाल दिया है और इसमें एक टेबल स्पून भर के लाल मिर्चें डाल दी हैं और इसके अंदर अब जाएगा फूड कलर। ये तकरीबन एक टीस्पून मैंने इसके अंदर ज़रदा रंग डाल दिया है। इसको पानी डाल के घोल तैयार कर लेते हैं, जिस तरह से हम एक पतला सा घोल होता है आ, उसका पकौड़ों का, उससे थोड़ा सा पतला इसको हम तैयार कर लेंगे। फिर उसके बाद हम ये रोटियां लेंगे और पेड़े बना लेंगे सारे मैदे के और उसकी रोटियां बेल लेंगे। इसकी बड़ी सी हम रोटी बेल लेते हैं और दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई ऊपर रखी हुई है, उसमें ऑयल रखा हुआ है गर्म होने के लिए। रोटी बेल के उसके ऊपर वो जो मैंने बेसन का और ज़रदा रंग और लाल मिर्चें और नमक डाल के घोल तैयार किया था, वो आप देख रहे हैं उसकी थिकनेस बस इतनी सी होनी चाहिए जिस तरह से ये है। इसको हम इसके ऊपर एक लेप कर देंगे, जिस तरह से एक लेप होता है, ठीक है। ये करने के बाद अब इसके ऊपर मैं डालूँगी दाल। दाल मूंगी की मैंने भिगो के रखी हुई थी, एक घंटा मैंने इसको भिगोया और पानी निचोड़ दिया। दाल लगाने के बाद अब इसके ऊपर सूखा धनिया डाल दिया है। सूखे धनिए के बाद इसके ऊपर मैंने चिल्ली फ्लेक्स डाल दिए हैं, यानी कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है। अब इसके ऊपर डाल दिया अनारदाना और इसको अच्छी तरह से हाथ से दबा के इसको उठा के आराम से कढ़ाई के अंदर डाल देंगे, ठीक है। अब इसको दोनों तरफ से हम पका लेंगे। ये दो तीन मिनट में पक जाएगा। दोनों तरफ से पका के तो इसको हम निकाल लेंगे। ये देखें जी, हमारा Lahori katlama तैयार है और बहुत मज़ेदार है। इसको आप ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए, लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Dado K KITCHEN SAY, Dado की तरफ से ढेरों दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।